हेलो फ्रेंड्स, UPSC CSC 2013 का जो ethics paper है उसका एक question है, उसको आज solve करेंगे हम, question यह है कि कुछ लोगों का मानना है कि मुल्य समय और परिस्थिति के साथ बदलते रहते हैं, जबकि अन्य द्रिड़ता से मानते हैं कि कुछ मानवी मुल्य सर्व व्यापक वसास्वत हैं, इस संबं में आपकी धारना देकर बताईए, तरक देकर बताईए, तो इसमें दो चीजे पूछा है, हमें किस रूप में बताना है इसे, सबसे तहम पहले इसका मुल्य की परिवासा लिख देंगे, फिर second में क्या लिखेंगे अपन, कि जैसे कि यहाँ पर बोलाए कि मुल्य जो है, वो समय और परिस्तितिक अनुसार बदलते हैं, तो कैसे बदलते हैं, उसको बताएंगे, फिर तीसरा क्या है, इसमें कि जबकि अन्य द्रिड़ता से मानते हैं, कि कुछ मान भी मुल्य सर्वव्याप्तवा सास्त हैं, तो सर्वव्याप्त कौन-कौन से मुल्या हैं, उनके बारे में और क्यूं हैं, ऐसे टाइप में बताएंगे, फिर एक छोटा सा हमारा निस्कर्स रहेगा, तो इन चारों चीजों को लेकर हमें इस आंसर को बताना है, तो कैसे लिख सकते हैं, इसे हम बनाते हैं, कर दो सकता हूं झाल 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 तो यह question है जो इस प्रकार से बन सकता है आप देखिये इसमें और समझिये और क्या एट कर सकते हैं इसे भी कमेंट में बताएं आप यह हमारा डेफिनेशन हो गया मुल्य का कुछ लोगों के अनुसर मुल्य समय वा परिस्तिति के अनुसर बदलते हैं यह पार्ट हो गया फिर कुछ मानते हैं यह पार्ट है यह हो गया फिर हमारा छोटा सा निसकर्स तो अगले वीडियो में नए क्वेश्चन के साथ मिलेंगे अभी के लिए धन्यवाद